dictation स्टार्ट होगी पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट।
न्यायाधीश महोदय, एकमात्र प्रत्यक्षदर्शी का मृतक के साथ गोली चलाने के समय जैसा कि प्रथम इत्तला रिपोर्ट में दर्ज किया गया है और पुनः अन्य स्थान से अभियुक्त को अपनी बंदूक से गोली चलाते हुए उसके द्वारा देखा जाना जैसा कि न्यायालय में साक्ष्य दिया गया है, इस मामले में एकमात्र प्रत्यक्षदर्शी साक्षी के कथन में गंभीर फर्क है और उनसे गोली चलाने के समय उसकी उपस्थिति पर गंभीर संदेह पैदा होता है फुल स्टॉप। जहां तक कि प्रथम इत्तला रिपोर्ट में आने वाला एकमात्र प्रत्यक्षदर्शी साक्षी द्वारा एक अन्य व्यक्ति को किया गया पूर्ववर्ती कथन भी उसने नहीं अपनाया है फुल स्टॉप। अतः प्रथम इत्तला रिपोर्ट से भी प्रत्यक्षदर्शी साक्षी की विश्वसनीयता का समर्थन नहीं होता फुल स्टॉप। पैरा जहां ऐसा साक्षी जो हत्या जैसे गंभीर आरोप को साबित करने के लिए मात्र साक्षी है, दोष सिद्ध कराने के विमर्शित प्रयोजन से अपने साक्ष्य को अभियोजन पक्ष के विशेष मंतव्य के अनुरूप बदल देता है, तो ऐसे साक्षी को विश्वसनीय नहीं माना जा सकता और उसके एकमात्र परिसाक्ष्य पर कोई दोष सिद्ध आधारित नहीं की जा सकती फुल स्टॉप। पैरा जब कोई तथ्य का न्यायालय भागत सुसंगत और भागत विसंगत सामग्री के आधार पर कार्यवाही करता है तो यह बताना असंभव हो जाता है कि निष्कर्ष पर पहुंचने में विसंगत सामग्री ने न्यायालय के मस्तिष्क को किस सीमा तक प्रभावित किया है फुल स्टॉप। ऐसे निष्कर्ष प्रदूषित होते हैं क्योंकि ऐसा करने में अग्राह्य सामग्री का प्रयोग किया गया होता है और प्रदूषित होते हैं क्योंकि ऐसा करने में अग्राह्य सामग्री का प्रयोग किया जाता है और तद्द्वारा विधि विवादक।
उत्पन्न हो जाता है। फुल स्टॉप पैरा अभियुक्तगण को उसी घटना के दौरान चोट पहुँची जिसमें अभियुक्तगण द्वारा धारा 302, 326 भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत अपराध कारित करना अभिकथित किया गया। फुल स्टॉप उन चोटों के विषय में स्पष्टीकरण देने में अभियोजन साक्षी असफल रहे। फुल स्टॉप उनका अभिसाक्षी इसमें अभियुक्तगण संदेह का लाभ प्राप्त करने के अधिकारी थे। फुल स्टॉप पैरा हत्या के मामले में विचारण में यदि अभिकथनानुसार अभियुक्त फरार हो और उसे किसी सार्वजनिक स्थान में अपराध में आलिस करने वाली वस्तुओं के साथ गिरफ्तार किया जाए, किंतु ऐसे समय कोई भी पंच साक्षी उपस्थित ना हो और ना ही उसे उससे दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 313 के अधीन फरार होने के संबंध में कोई प्रश्न पूछा जाए तो यह अभिनिर्धारित किया जाएगा कि अभियोजन का यह दावा अविश्वसनीय है कि अभियुक्त फरार था। फुल स्टॉप पैरा यदि अभिलेखगत साक्ष्य में ऐसी परिस्थितियाँ हो जिनके अभियोजन का पक्षकथन संदेहास्पद हो जाता हो तो अभियुक्त को युक्तियुक्त संदेह का लाभ मिलना चाहिए और उसकी उक्त धारा 302 भारतीय दंड संहिता के अधीन दोष सिद्ध नहीं की जा सकती। फुल स्टॉप पैरा प्रथम इत्तला रिपोर्ट दर्ज कराए जाने में विलंब, जबकि संबंधित अधिकारी घटनास्थल पर तत्काल पहुँच गए थे और थाना भी घटनास्थल के समीप था तथा प्रत्यक्षदर्शी साक्षी भी उपस्थित थे। अभियोजन द्वारा इस विलंब के लिए कोई समाधानप्रद स्पष्टीकरण न दिए जाने से प्रत्यक्षदर्शी साक्षियों की घटना के समय घटनास्थल पर उपस्थिति संदिग्ध बन जाती है। फुल स्टॉप पैरा यदि घटना के कथित प्रत्यक्षदर्शी साक्षियों द्वारा घटना की प्रथम इत्तला रिपोर्ट नहीं दी गई है या उनके नाम दी गई प्रथम इत्तला रिपोर्ट में नहीं है या किसी प्रत्यक्षदर्शी साक्षी को पहुंची क्षति की चिकित्सीय परीक्षा कराने में विलंब हुए हैं। फुल स्टॉप समाप्त।